शिवपुरी शहर के रहने वाले एक सॉफ्टवेयर इंजिनियर के साथ 20 लाख की धोकाधड़ी का मामला सामने आया है सॉफ्टवेयर इंजिनियर के शिक्षक पिता ने आज इसकी शिकायत कोथबाली सहीत SP आफिस में की है कोटपलिक शत्र के शिबशक्ति नगर के रहने वाले शिक्षक नगिंद्र रगवणशी ने बताया कि उसका बेटा नितांत रगवणशी सॉफ्टवेर इंजिनियर है जो दिल्ली में रहकर नौकरी कर रहा है वह कुछ रूस पहले ही चुटी लेकर घर आया था शिक्षक ने बताया कि उसके बेटे ने पूर्णे की एक सॉफ्टवेर कमपनी को एक सॉफ्टवेर आउडर किया था इस सॉफ्टवेर को खरीदने के लिए उसने चोटे मोटे प्लेंडें में क्रेडिट कार्ड और बैंक खाते का इस्तमाल किया था लेकिन कमपनी के द्वारा उसे सॉफ्टवेर भी उपलब्द नहीं हुआ है शिक्षक नगिंडर अगुवंची ने बताया कि इसके बाद उसके क्रेडिट कार्ड और बैंक खाते के द्वारा फ्री अप्रूफ लोन के जरिये कुल 21,46,100 रुपई की राशी काट ली गई शिक्षक ने बताया कि बेटे के क्रड़िट कार्ड और बैंक खाते में पहले 19,00 लाख का लोन पास कराने के बाद राशी को बेटे के ही खाते में डाला गया फिर उस राशी को अलग-लग खातों में ट्रांसफर कर दिया गया है इसके अतरित बेटे के खाते में दो लाख रुपए के राशी भी जमा थी वह राशी भी ऑनलाइन निकाल ली गई है बेचे के खाते और क्रडिट कार्ड के साथ धुका धड़ी कर जिन खातों में पैसा ट्रांसफर किया गया है उसकी जानकारी के साथ इसकी शिकायत एसपी सहित कोतवाली में दर्जिकराई है मैं अपने खाते में उसी बेंग से 19 रुपे कर कर पूरा मतला मेरे बच्चे खाते में ट्रांसफर कर लिए पूरा पाईसों यह परसों गटना है शिकाद में अपयों सतने में कर दग में ने जादार रही है बैगै कोईgend वहीं डेने के पहले लोन देने के फिर सत्रा प्रकार कागज लेता है यह ओटी भी देता है नहीं यहां बच्चा शुपरी था यही जो फ्राड हुआ है बच्चा शुपरी था आइसी आइसी बैंक में वो दिल्ली में जॉब करता है दिल्ली की ब्रांच का उसका था हो एकाउंट नंबर दिल्ली के ब्रांच में शिवपूरी से कुलिप गुपता की रिपोट